पंद्रह अगस्त पंद्रह सौ बयालीस को हमीदा बानो बेगम के गर्भ से अमरकोट के राजा वीर साल के महल में हुआ। अकबर के बचपन का नाम जलाल था। उसका राज्य अभिषेक चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को पंजाब के कलानौर नामक स्थान पर हुआ। अकबर का शिक्षक अब्दुल लतीफ़ ईरानी विद्वान था। वह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर बादशाही गाजी की उपाधि से राज सिंहासन पर बैठा। बैरम खान पंद्रह सौ छप्पन से पंद्रह सौ साठ तक अकबर का संरक्षक रहा। वह बदख्शां का निवासी था। उसे प्यार से खान बाबा कहा जाता था। पानीपत की दूसरी लड़ाई पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को अकबर और हेमू के बीच में हुई थी, जिसमें अकबर की विजय हुई थी और सेना का नेतृत्व बैरम खान कर रहे थे। इकतीस जनवरी पंद्रह सौ इकसठ को मक्का की तीर्थ यात्रा के दौरान पाटन नामक स्थान पर मुबारक खान नामक युवक ने बैरम खान की हत्या कर दी थी। पाँच मई पंद्रह सौ बासठ में अकबर ने हरम दल से अपने को पूर्ण मुक्त कर लिया। हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर को मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में हुआ। इस युद्ध में अकबर विजय हुआ। इस युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व मानसिंह एवं आसफ खान ने किया था। अकबर का सेनापति मानसिंह था। हल्दी घाटी के युद्ध के समय कुंभलगढ़ राणा प्रताप की राजधानी थी और राणा की ओर से इस युद्ध में हाकिम खान सूर के नेतृत्व में एक अफगानी फौजी टुकड़ी एवं भीलों की छोटी सी सेना ने भाग लिया था। महाराणा प्रताप की मृत्यु 19 जनवरी उन्नीस में एक सख्त धनुष की प्रत्यांचा चढ़ाते समय अंदरूनी चोट लग जाने के कारण हो गई थी। हल्दी घाटी युद्ध के बाद राणा प्रताप ने डूंगरपुर के निकट चावड़ में नई राजधानी बनाई। दीन ए इलाही धर्म का प्रधान पुरोहित अकबर था। दीन ए इलाही धर्म स्वीकार करने वाला प्रथम एवं अंतिम शासक बीरबल था। महेश दास नामक ब्राह्मण को राजा बीरबल की पदवी दी गई, जो हमेशा बीरबल के अकबर के साथ रहता था। अकबर ने जैन धर्म के जैनाचार्य हरि विजय सूरी को जगत गुरु की उपाधि प्रदान की। अकबर ने शाही दरबार में एक अनुष्ठान के रूप में सूर्य उपासना करवाई।
राजस्व की प्राप्ति और जब्ती प्रणाली के अकबर के शासनकाल में प्रमुख प्रचलित थी। अकबर के दीवान राजा टोडरमल ने 1580 ईस्वी में दहसाल बंदोबस्त की व्यवस्था लागू की। अकबर के दरबार में प्रसिद्ध कवि संगीतकार तानसेन थे। गुजरात विजय के दौरान अकबर सर्वप्रथम पुर्तगालियों से मिला और यहीं उसने सर्वप्रथम समुद्र देखा। अकबर के प्रसिद्ध चित्रकार अब्दुल समीर था। दसवंत एवं बसावन अकबर के दरबार के चित्रकार थे। अकबर के शासनकाल के प्रमुख गायक तानसेन, बाज बहादुर, बाबा रामदास और बैजू बावरा थे। अकबर की शासन प्रणाली की मुख्य व्यवस्था यह थी मनसबदारी की प्रथा। अकबर के समकालीन प्रसिद्ध सूफी संत शेख सलीम चिश्ती थे। अकबर की मृत्यु 16 अक्टूबर 1605 को हुई। इसे अकबर आगरा के निकट सिकंदरा में दफनाया गया। स्थापत्य कला के क्षेत्र में अकबर की महत्वपूर्ण कृतियाँ हैं। दिल्ली में हुमायूं का मकबरा, अकबर आगरा का लाल लाल किला, फतेहपुर सीकरी में शाही महल, दीवाने खास, पंच महल, बुलंद दरवाज़ा, जोधाबाई महल, इबादत खाना, इलाहाबाद का किला और लाहौर का किला। अकबर के दरबार में नौ रत्न थे, जिनके नाम है अबुल फजल, फैज़ी, तानसेन, बीरबल, राजा टोडरमल, मा, राजा मानसिंह, अब्दुल रहीम खान खाना, फ़कीर अजीलुद्दीन, मुल्ला दो प्याजा। अबू फजल का बड़ा भाई फैज़ी अकबर के दरबार में राजकवि के पद पर आसीन था। अबुल फजल ने अकबरनामा ग्रंथ की रचना की। वह दीन इलाही धर्म का मुख्य पुरोहित था। संगीत सम्राट तानसेन का जन्म 1506 ईस्वी में ग्वालियर में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनका असली नाम रामतनु पांडे था। इनकी प्रमुख कृतियाँ मियाँ की टोड़ी, मियाँ का मल्हार, मियाँ का सारंग, दरबार कान्हरा आदि थे। अकबर के काल में स्वामी हरिदास भी एक महान संगीतकार थे। वे वृंदावन में रहकर भगवान की उपासना करते थे। एक मत के अनुसार हरिदास तानसेन के गुरु थे, जबकि कुछ विद्वान हरिदास और तानसेन दोनों को मानसिंह तोमर का शिष्य बताते हैं। यह भी बताते हैं कि हरिदास का गाना सुनने के लिए अकबर को उसकी कुटिया में जाना पड़ा था, क्योंकि इन्होंने अकबर के दरबार में जाने से मना कर दिया था और उन्होंने कहा था कि वो सिर्फ अपने भगवान के लिए गाते हैं, किसी के दरबार की शोभा नहीं बनते।
अकबर ने भगवान दास को अमीर उल उमरा की उपाधि दी थी। यूसुफजाई के विद्रोह को दबाने के दौरान बीरबल की हत्या हो गई थी। 1602 में सलीम, जो कि जहांगीर था, उसके नेतृत्व में दक्षिण से आगरा की ओर आ रहे अबुल फजल को रास्ते में वीर सिंह बुंदेला नामक सरदार ने हत्या कर दी। मुगल सम्राट अकबर ने अनुवाद विभाग की स्थापना की। नकीम खान, अब्दुल कादिर बदायूं, शेख सुल्तान ने रामायण महाभारत का फारसी अनुवाद किया तथा महाभारत का नाम रज़मनामा युद्धों की पुस्तक रखा। पंचतंत्र का फारसी अनुवाद अबू फजल ने अनवर सादात नाम से तथा मौलाना फैज़ ने यार दानिश नाम से किया। हाजी इब्राहिम सरहदी ने अथर्ववेद का, मुल्ला शाह मोहम्मद ने राजतरंगिणी का, अब्दुल रहीम खान खाना ने तुजुक बाबरी तथा फैज़ी ने लीलावती का फारसी में अनुवाद किया। फैज़ी ने नम नल दमयंती सूरदास द्वारा रचित कथा का फारसी में अनुवाद रखा, उसका नाम सहेली रखा। अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है। अकबर ने बीरबल को कवि प्रिय तथा नरहरि को महापात्र की उपाधि प्रदान की। बुलंद दरवाजा का निर्माण अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में करवाया था। चार बाग बनाने की परंपरा अकबर के समय में शुरू हुई। अकबर ने शीरी कलम की उपाधि अब्दुल रसम को एवं जड़ी कलम की उपाधि मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को दी।